हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सबों का bpsc aur hum पे। और आइए आज इस चैनल पे मॉडल Practice Set 12 का सेट डिस्कशन करते हैं। और ये रजनीश कुमार का, जैसा कि आप जानते हो, रजनीश कुमार सर का वीडियो इस पे अपलोड किए जा रहे हैं। तो ये आज उस सेशन का बारहवां वीडियो है, बारहवां बारहवां सेट है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो सेशन को और देखते हैं कि क्वेश्चंस कैसे हैं और क्या-क्या हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन होगा समसामयिकी से, जिसमें कहा जा रहा है कि 15 जुलाई 2021 के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने रुद्राक्ष का उद्घाटन किया। तो इसमें रुद्राक्ष क्या है यह बताने को कहा जा रहा है। तो रुद्राक्ष जो है यह एक अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता एवं कन्वेंशन सेंटर है जिसका उद्घाटन किया है नरेंद्र मोदी ने। और यह स्थित कहाँ है? यह वाराणसी में स्थित है, ठीक है, यह वाराणसी में स्थित है और लगभग सॉरी वाराणसी में स्थित है और लगभग यह जो है दो दशमलव आठ सात, दो दशमलव आठ सात हेक्टेयर में यह फैला हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इनमें से कौन 30 जून 2021 के विश्व का सबसे कम आयु का शतरंज खिलाड़ी शतरंज का प्रथम ग्रैंड मास्टर बना? शतरंज के खिलाड़ी का प्रथम ग्रैंड मास्टर मतलब कि सबसे कम आयु का कौन बना है? आंसर हो जाएगा G M Abhimanyu Mishra, G M Abhimanyu Mishra, ठीक है। और यह अमेरिका में रहते हैं, भारतीय मूल के हैं लेकिन अमेरिका में रहते हैं। और इनकी उम्र है बारह वर्ष, बारह वर्ष चार माह, ठीक है, और पच्चीस दिन, बारह वर्ष चार माह और पच्चीस दिन इनकी उम्र है। नेक्स्ट है विश्व का वह एकमात्र क्रिकेटर जिसने टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में चौदह हजार से अधिक रन बनाए हैं। चौदह हजार से अधिक रन बनाने वाले क्रिकेटर हैं Chris Gayle. Chris Gayle answer हो जाएगा बी, क्रिस गेल। और ये इन्होंने चौदह हजार से अधिक रन बनाए हैं। नेक्स्ट है इनमें से किस देश की सरकार ने अपने नागरिकों को वायरस पासपोर्ट जारी किया? तो किस देश की सरकार ने अपने नागरिकों को वायरस पासपोर्ट जारी किया है? आंसर हो जाएगा चीन। चीन ने अपने नागरिकों को वायरस पासपोर्ट जारी किया है, ठीक है। यह एक डिजिटल प्रमाण पत्र है जो उसके धारक को कोविड की जांच और वैक्सीन की स्थिति की जानकारी उसमें अंकित की, की गई रहती है। नेक्स्ट है किस भारतीय पत्रकार की अफगानिस्तान में 15 जुलाई 2021 को गोली लगने से मृत्यु हो गई? 15 जुलाई 2021 को गोली लगने से मृत्यु हुई थी अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में। तो उनकी, उनका नाम था दानिश सिद्दीकी, दानिश सिद्दीकी, ठीक है। और 2018 में उन्हें फोटोग्राफी के लिए पत्रकारिता का पुरस्कार भी मिला था। और अफगानिस्तान सरकार और ताला, तालिबानी लड़ाकों के बीच जो गोलीबारी हो रही थी उसमें से उसी में ये गोली के शिकार हो गए। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स।
सिक्स है, भारत सरकार द्वारा 5 जुलाई 2021 को नवगठित राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग का प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया है? होम्योपैथी आयोग का प्रथम अध्यक्ष बनाया गया है अनिल अनिल खुराना को, अनिल खुराना को। आंसर हो जाएगा सी, अनिल खुराना। नेक्स्ट है, राज्यसभा में सदन के नेता कौन है? तो राज्यसभा में सदन के नेता जो है यह है पीयूष गोयल, पीयूष गोयल। इन्हें 14 जुलाई 2021 को सदन का नेता चुना गया था राज्यसभा में। नेक्स्ट है, भारत की किस महिला भारोत्तोलक खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक में खेलों में प्रथम पदक जीता? तो खेलों में प्रथम पदक जीतने वाली भारोत्तोलक है कौन सी हो जाएगी? मीर, मीराबाई चानू। इन्होंने सबसे पहली बार टो, टोक्यो की ओलंपिक में पहली शुरुआत इन्हीं के द्वारा हुई थी, तो रजत पदक इन्होंने जो जीता था। और इस ओलंपिक में कोई भी पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी मीराबाई चानू ही है। ये मणिपुर की रहने वाली हैं और चानू को पुलिस विभाग में एएसपी के पद पर नियुक्त करने की घोषणा की है मणिपुर की सरकार ने। तो चलते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर नाइन है, देश के किस राज्य में पहला अपुष्पी पादप गार्डन का उद्घाटन किया गया? अपुष्पी पादप गार्डन, तो इसका उद्घाटन किया गया है उत्तराखंड में, ठीक है। और उत्तराखंड के देहरादून जिले के देवबन क्षेत्र में, देहरादून जिले के देवबन क्षेत्र में, ध्यान रखिएगा, ठीक है, यह जो है अपुष्पी पादप गार्डन का उद्घाटन किया गया। यह भारत का पहला क्रिस्टोगोमिक गार्डन का भी उद्घाटन है किया गया है यहाँ पर। क्रिस्टोगेमिक पादप में पुष्प और बीज नहीं लगते हैं और ना ही ये प्रजनन करते हैं। आते आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चौहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री का सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म का गोल्डन आई अवार्ड प्राप्त हुआ? किस डॉक्यूमेंट्री को सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म का गोल्डन आई अवार्ड प्राप्त हुआ? आंसर हो जाएगा इसका a night of knowing nothing, a night of knowing nothing. विश्व की पहली विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021 न्यूजीलैंड ने फाइनल में किसे हराकर जीता? तो न्यूजीलैंड ने जीता है भारत को हरा करके, ठीक है। इसमें 18 से 23 जून 2021 को साउथहैम्पटन, जो कि इंग्लैंड में स्थित है, साउथहैम्पटन में खेली गई आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में न्यूजीलैंड ने भारत को 8 विकेट से हराया था। नेक्स्ट है, अत्यधिक ठंडे मौसम वाले किस देश में जून 2021 के अंतिम सप्ताह में तापमान उनचास दशमलव पाँच डिग्री सी के रिकॉर्ड स्तर तक पहुंच गया? तो आंसर इसमें हो जाएगा कनाडा। कनाडा में आमतौर पर तापमान 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड ही रहता है, लेकिन इस साल जून 2021 के अंतिम सप्ताह में उनचास दशमलव पाँच डिग्री सी लगभग 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। नेक्स्ट है, अभी हाल ही में भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोल, सोलर पीवी परियोजना की शुरुआत हुई। फ्लोटिंग सोलर पीवी इसकी शुरुआत हुई थी आंध्र प्रदेश में, ठीक है। यह भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना है, ठीक है। और नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कोंकण सैन्य अभ्यास किन दो देशों की सेनाओं के बीच आयोजित किया जाता है? यह जो है कोंकण सैन्य अभ्यास भारत और ब्रिटेन की सेनाओं के बीच किया जाता है और इसे हाल हाल ही में अभी इंग्लिश चैनल में कुछ दिन पूर्व ही आयोजित किया गया था। नेक्स्ट चलते हैं, 18 अगस्त 2021 को किस राज्य सरकार ने प्रदेश में गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर ही प्रतिबंध लगाया है हरियाणा ने, ठीक है, हरियाणा की सरकार ने गोरख धंधा शब्द पर प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं को इनमें से किस परीक्षा में भाग लेने के लिए अंतरिम आदेश पारित कर इसकी इजाज़त दे दी है? तो आंसर इसका हो जाएगा क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 16 का सी, सी हो जाएगा, यानी कि एनडीए, एनडीए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं, हाल ही में वनस्पति वैज्ञानिकों के एक समूह ने किस द्वीप समूह में एक अम्ब्रेला हेड वाली शैवाल प्रजाति की खोज की है? अम्ब्रेला हेड वाली शैवाल प्रजाति, इसकी खोज की गई है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, ठीक है, जिसमें इस शैवाल की जो प्रजाति है इसके हेड जो है मतलब कि सिर का आकार अम्ब्रेला की तरह होता है, जो चमकीले हरे रंग का शैवाल होता है। इसका आकार 20 से 40 मिलीमीटर के लगभग होता है। नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल में भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौते को मंजूरी दी गई है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा भारत और अमेरिका के बीच भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए अनुमति दी गई है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने अगले 10 वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम को संरक्षण देने की घोषणा की है? भारतीय हॉकी टीम को घोषणा संरक्षण देने की घोषणा ओडिशा की टीम ने की है, ओडिशा के हॉकी टीम ने, ठीक है। नेक्स्ट है, सॉरी, भारत सर, ओडिशा की राज्य सरकार ने 10 वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम को संरक्षण देने की घोषणा की है। आगे चलते हैं, इनमें से किस सोशल मीडिया संस्था ने तालिबान और उसके समर्थन करने वाली सभी सामग्री पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो आंसर इसमें हो जाएगा फेसबुक। फेसबुक ने अभी हाल ही में तालिबान और उसका समर्थन करने वाले सभी तरह की आपत्तिजनक सामग्रियों पर प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि जब अफगानिस्तान पर तालिबान का तालिबान ने अपने एकाधिपत्य की घोषणा कर दी थी तब। भारत नेट कार्यक्रम के तहत भारत के 6 लाख गांवों को की किस साल तक इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल जाएगी? तो भारत के 6 लाख गांवों तक भारत सरकार के द्वारा यह घोषणा की गई है कि भारत नेट कार्यक्रम के तहत भारत के 6 लाख गांवों को 2024 तक इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल जाएगी, ठीक है। और यह घोषणा किया है केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू। निम्न में से किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण भूमि भूमिहीन मजदूर न्याय योजना शुरू की है? राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना, आंसर हो जाएगा सी, छत्तीसगढ़। ठीक है, इस योजना के तहत 12 लाख भूमिहीन मजदूरों को छह हजार रुपये प्रदान किए जाएंगे। जून जुलाई 2021 में स्थापित होने वाले बैड बैंक की विधिक नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा D, national asset national asset reconstruction company limited. Next है, 31 मार्च 2021 की स्थिति के अनुसार विश्व के किस देश के पास अधिकतम अधिकृत स्वर्ण स्टॉक है? तो आंसर हो जाएगा यूएसए के पास। यूएसए के पास किस विश्व के किसी भी देश से ज़्यादा मात्रा में स्वर्ण स्टॉक है। आगे है, 2021-30 के दशक को किस विषय पर संयुक्त राष्ट्र दशक के रूप में मनाया जाएगा? तो 2021 से 30 तक के दशक को संयुक्त राष्ट्र दशक के रूप में किस दशक के रूप में मनाया जाएगा? तो इसका आंसर फर्स्ट में ही है, पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली के रूप में। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 26। अब है भारतीय इतिहास एवं संस्कृति से संबंधित क्वेश्चन। पंचविश ब्राह्मण संबंधित है। पंचविश ब्राह्मण जो है यह सामवेद से संबंधित है, जिसमें पंचविश ब्राह्मण और छंदोग्य उपनिषद की चर्चा की गई है। नेक्स्ट है, किस वायसराय ने आर्थिक सुधार की तरफ भी ध्यान दिया और ब्रिटिश अर्थशास्त्र विल्सन को भारत बुलाया? ब्रिटिश अर्थशास्त्री विल्सन को भारत बुलाया था लॉर्ड कैनिंग ने। लॉर्ड कैनिंग ने बुलाया था। इसने आर्थिक सुधारों पर भी ध्यान दिया था और ब्रिटिश अर्थशास्त्री विल्सन को भारत बुलाया था। नेक्स्ट है, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना किसने की थी? बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा की गई थी। ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, भारतीय में से अच्छा निम्न में से कौन कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पे। तो हड़प्पा का बंदरगाह कौन सा है? बंदरगाह जो था हड़प्पा का लोथल था, ठीक है, जिसकी खोज उन्नीस सौ सत्तावन में डॉक्टर एस आर राव ने किया था। उन्नीस सौ सत्तावन में डॉक्टर एस आर राव ने किया था। यह संदर्भ स्थल आधुनिक भारत के गुजरात प्रांत के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के समीप है, ठीक है। गुप्त सम्राट जिसने हूणों को पराजित किया था, हूणों को पराजित करने के लिए स्कंदगुप्त का नाम आता है। स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था। इसका जानकारी जूनागढ़ जूनागढ़ और भीतरी का शिलालेख देता है। नेक्स्ट है, कल्हण की पुस्तक का क्या नाम है? कल्हण की पुस्तक का नाम है राजतरंगिणी, ठीक है। इसमें संस्कृत भाषा में यह रचित है, जिसमें कश्मीर के राजाओं के बारे में पूरा इतिहास दिया गया है।
किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित हैं? रुद्रदामन प्रथम की उपलब्धियां जो है यह वर्णित है जूनागढ़ के अभिलेख में। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनारा यानी कि कुशीनगर में हुआ था। ठीक है, और ये 80 वर्ष की अवस्था में कुशीनगर में उन्हें मृत्यु अथवा महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी। आगे है क्वेश्चन नंबर 34, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? महात्मा बुद्ध का प्रथम धर्म चक्र प्रवर्तन है सारनाथ में। ठीक है, सारनाथ में प्रथम उपदेश दिया था। इसी उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं, अर्थात धर्म का पहिया घूमना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 35, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रारंभिक राजधानी जो है यह अगर सबसे शुरू की बात करें तो राजगिरी या फिर गिरिब्रज भी रहता है, तो दोनों ही आंसर सही है। अगर राजगिरी ना होता ऑप्शन में गिरिब्रज होता तो वह भी सही होता। नेक्स्ट है, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता थे राजा राममोहन राय। राजा राममोहन राय। आगे है, स्वराज दल की स्थापना किसने की? स्वराज दल की स्थापना की थी मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास, यानी कि सी आर दास और एम एल नेहरू के द्वारा स्वराज दल की स्थापना की गई थी। और यह स्थापना की गई थी 1 जनवरी 1923 को। डेट याद रखिएगा, 1 जनवरी 1923 को। कहाँ पर, कहाँ पर की गई थी? इलाहाबाद के आनंद भवन में। ठीक है, आगे है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की थी, इसमें आंसर हो जाएगा थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी, तो इसमें आंसर हो जाएगा मैडम ब्लॉटवस्की और कर्नल अल्कॉट। मैडम ब्लॉटवस्की और कर्नल अल्कॉट, इन्होंने 1875 ईस्वी में एच एस अल्कॉट और मैडम ब्लॉटवस्की ने की थी। ये मैडम ब्लॉटवस्की जो थी यह रूस की थी। ठीक है, निम्नलिखित में से यह रूस की थी। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक गीता तिलक ने लिखी है? तिलक का लिखा हुआ पुस्तक है गीता रहस्य। ठीक है, गीता रहस्य, और इसीलिए आंसर हो जाएगा गीता रहस्य। नेक्स्ट है, सल्तनत काल के सिक्के टंका, ससगानी एवं जीतल किन धातुओं के बने थे? तो सल्तनत काल के सिक्कों का नाम क्या है? टंका, ससगानी, जीतल, तो ये सब बने हुए थे चांदी और तांबा के। ठीक है, सोने के सिक्के नहीं थे इस समय, बहुत ही खराब स्थिति थी शाही खजाने की। तो यहाँ पर तांबे और तांबे और चांदी के सिक्के ही प्रचलित थे। फिरोज शाह तुगलक जो था इसने एक नए प्रकार के सिक्के की शुरुआत की थी जिसको ससगानी कहा जाता था। नेक्स्ट है, बारह मासा की रचना किसने की थी? बारह मासा, बारह मासा की रचना की थी मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावती में बारह मासा की रचना की थी, जो कि हिंदी का संभवतः प्रथम बारह मास है। वर्ष भर के बारह महीने में नायक नायिका की श्रृंगारिक विरह एवं मिलन की क्रियाओं के चित्रण को बारह मासा नाम से संबोधित किया गया है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, जवाबित का संबंध किससे था? जवाबित, तो जवाबित का संबंध जो है यह राज्य के कानून से था। ठीक है, जवाबित का संबंध राज्य के कानून से था और राज्य का कानून यानी कि लॉ ऑफ स्टेट। नेक्स्ट है, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की मूल वजह थी कंधार। ठीक है, कंधार जिसे गंधार भी कहा जाता था, अफगानिस्तान में यह स्थित है। दो अस्पा सिंह अस्पा की प्रथा किसने शुरू की थी? दो अस्पा सिंह अस्पा की शुरुआत की थी जहांगीर ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, इनमें से कौन गदर पार्टी का पहला सभापति है? गदर पार्टी का पहला सभापति जो है यह सोहन सिंह भाकना है, सोहन सिंह भाकना। ठीक है, और गदर पार्टी की शुरुआत हुई थी अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के एस्टोरिया में। 1913 में इसकी स्थापना की गई थी अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए। गदर पार्टी के संस्थापक थे सरदार सोहन सिंह भाकना। नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का प्रधान सेनापति कौन था? तो भारत का प्रधान सेनापति उस समय था लॉर्ड वेवेल, लॉर्ड वेवेल। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में महात्मा गांधी को बंदी बनाया गया था, तो कहाँ पर बंदी बना करके उन्हें रखा गया था यह पूछा जा रहा है। आंसर हो जाएगा बम्बई में। ठीक है, बम्बई में भारत छोड़ो आंदोलन के समय 9 अगस्त को इन्हें गिरफ्तार किया गया था, 9 अगस्त 1942 को, और बम्बई में ही महात्मा गांधी को गिरफ्तार करके रखा गया था बम्बई के यरवदा जेल में। लंदन में माइकल ओ डायर की गोली से मरने वाला क्रांतिकारी, माइकल ओ डायर को, ओ सॉरी, माइकल ओ डायर को गोली से मारने वाला क्रांतिकारी यह कौन था? यह था उधम सिंह। इस पर फिल्म भी बन चुकी है सरदार उधम सिंह पर, जरूर देखिएगा यह फिल्म। और यह पंजाब के क्रांतिकारी थे। इन्होंने जनरल ओ डायर को 13 मार्च 1940 को लंदन जाकर के इन्हें मारा था और जालियांवाला बाग हत्याकांड की का बदला लिया था। नेक्स्ट है, कौन से वायसराय के काल में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना हुई थी? राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना हुई थी लॉर्ड रीडिंग के समय में, लॉर्ड रीडिंग के समय में। ठीक है, 1921 से 26 के समय में, और 27 सितंबर 1925 को नागपुर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की भी स्थापना हुई थी। आगे है, फतेहपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था। फतेहपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो आंसर हो जाएगा अजीमुल्ला। अजीमुल्ला ने फतेहपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था, जिसे अठारह सौ अट्ठावन में रेनर्ड ने दबा दिया था। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी वन, फिफ्टी वन है सामान्य विज्ञान से। तो साइट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत होता है। साइट्रिक अम्ल, प्र-, साइट्रिक, साइट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत होता है खट्टे फल, सभी तरह के सिट्रस फल साइट्रिक अम्ल, सिट्रिक एसिड का प्राकृतिक सोर्स होते हैं और नींबू इसमें एक प्रथम उदाहरण है। सल्फ्यूरिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत है। सल्फ्यूरिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत कौन सा है? आंसर हो जाएगा ए, हरा कशिश। हरा कशिश सल्फ्यूरिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत है। एसिटिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत है। एसिटिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत क्या है? आंसर हो जाएगा फलों के रस और सुगंधित, सुगंधित तेल। फलों के रस और सुगंधित, सुगंधित तेल जो है यह एसिटिक एसिड के प्राकृतिक स्रोत हैं। पादप कोशिका से संबंधित कौन सी बात गलत है? ठीक है, पादप कोशिका से संबंधित कौन सी बात गलत है? आंसर इसमें हो जाएगा, इसमें, आ, इसमें कोशिका भित्ति जो होती है पादप कोशिका में कह रहा है नहीं होती है, यह बात गलत है क्योंकि पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होती है। ठीक है, पादप कोशिका में तारक काय नहीं होता है, यह सही है। आ, और इनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, यह भी सही है। इनमें रिक्तिका बड़ी होती है, यह भी सही है, लेकिन कोशिका भित्ति कह रहा है यानी कि सेल वॉल नहीं होता है, तो आंसर हो जाएगा सेल वॉल इसमें होता है और इसलिए यह आंसर गलत है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 55। 55 कह रहा है जंतु कोशिका से संबंधित कौन सी बात गलत है? तो जंतु कोशिका से संबंधित इसमें आंसर हो जाएगा जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती, तो यह सही है। ठीक है, कोशिका भित्ति नहीं होती है। इसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, जंतु कोशिका में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, रिक्तिका छोटी होती है, तारक काय नहीं होता है, यह कह रहा है ये गलत है, तारक काय इसमें होता है। ठीक है, जंतु कोशिका में तारक काय होता है, तो आंसर इसमें हो जाएगा 55 का डी। ठीक है, जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती, क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, रिक्तिका छोटी होती है और तारक काय होता है। आगे है प्रोकैरियोटिक कोशिका से संबंधित कौन सा तथ्य गलत है? प्रोकैरियोटिक कोशिका से संबंधित कौन सा तथ्य गलत है? देखते हैं इसमें कौन सा गलत है। इसमें डीएनए में हिस्टोन प्रोटो-, प्रोटीन होती है, तो यह गलत है, डीएनए में हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता है। ठीक है, आनुवंशिक पदार्थ साइटोप्लाज्म में बिखरा हुआ रहता है। इसमें केंद्रिका नहीं होती है, यह सही है। राइबोसोम 705 प्रकार के होते हैं, यह सही है। इनमें अंतर्द्रव्यी जालिका, गोल्जी बॉडी और माइटोकॉन्ड्रिया का अभाव होता है, यह भी सही है। तो आंसर ए हो जाएगा क्योंकि इसमें कह रहा है डीएनए में हिस्टोन प्रोटीन होती है, यह गलत है। आगे है यूकैरियोटिक कोशिका से संबंधित कौन सा तथ्य गलत है? तो यूकैरियोटिक कोशिका में आंसर हो जाएगा इसमें केंद्रक तथा केंद्रक झिल्ली होती है, यह सही है। आनुवंशिक पदार्थ केंद्र में केंद्रित रहता है, यह भी सही है। कोशिका भित्ति प्रोटीन, वसा तथा स्टार्च की बनी होती है, यह गलत है। और इसके डीएनए में हिस्टोन प्रोटीन होती है, यह सही है। ठीक है, तो आंसर इसमें हो जाएगा सी, यानी कि यूकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। इनमें राइबोसोम जो है 805 प्रकार के होते हैं। आगे चलते हैं, डिप्थीरिया रोग निम्न में से किस अंग को प्रभावित करती है? तो आंसर हो जाएगा डिप्थीरिया जो है यह श्वसन नली को प्रभावित करती है। आगे है क्वेश्चन नंबर 59, विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से मान नापी जाती है? विद्युत धारा जो है यह मापने के लिए आमीटर का प्रयोग किया जाता है। ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है। ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक जो है आंसर इसमें हो जाएगा आ, कौन सा देख लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड भी है ग्रीन हाउस घटक, और मीथेन भी है, ठीक है, ओजोन तो है ही, और इस तरह से इसमें ये सारे हो जाएंगे। कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड भी है, यह भी हो जाएगा। तो इस तरह से carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, वाष्प, ओजोन, ये सभी होते हैं ग्रीन हाउस गैस और ग्रीन हाउस इफेक्ट उत्पन्न करते हैं। तो इसमें आंसर ई हो जाएगा, अर्थात उपयुक्त में से एक से अधिक। आगे है, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार किस कार्य के लिए मिला? आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार मिला था प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए। प्रकाश विद्युत प्रभाव की सफल व्याख्या के लिए नोबेल पुरस्कार भौतिकी श्रेणी में दिया गया था। आगे है, कोशिका का शक्ति स्रोत होता है। कोशिका का शक्ति का स्रोत जो है यह माइटोकॉन्ड्रिया होता है, जिसे कोशिका का पावर हाउस भी कहा जाता है। एड्स निम्न कारणों में से किसके द्वारा होता है? एड्स एक प्रकार के विषाणु के द्वारा होता है, ठीक है, यह विषाणु जनित रोग है। इसकी यह क्या करती है, शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को समाप्त कर देती है यह रोग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 64। 64 में कहा जा रहा है कि एक मिनट, आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है? आर्द्रता जो है यह हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। ध्यान रखिएगा, हाइड्रोमीटर नहीं, हाइग्रोमीटर। दाब की इकाई क्या है? दाब की इकाई जो है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होता है और किसी सतह के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले अभिलंब बल को दाब कहते हैं। इसकी इकाई न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होती है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 66 है, कोहरे में निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइडी तंत्र अभिव्यक्त होता है? तो कोहरे में जो है यह गैस में द्रव की उपस्थिति होती है, कोहरे में गैस में द्रव, ठीक है, और यह कोलाइडी तंत्र होता है, गैस में द्रव।
कोहरा जो है कोलाइडी विलयन का उदाहरण है। निम्नलिखित समूह में से कौन इंद्रधनुष के रंगों का सही क्रम है? इंद्रधनुष के रंगों के सही क्रम की बात करें, नीला, हरा और पीला आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऐसा है, लेकिन सही क्रम इसका जो है यह है बैंगनी, उसके बाद जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा सदिश राशि है? सदिश राशि के लिए आंसर हो जाएगा संवेग जो होता है यह एक सदिश राशि है, जबकि दाब, कार्य, ऊर्जा ये सब अदिश राशि है। न्यूटन की गति का पहला नियम को क्या कहा जाता है? न्यूटन की गति के पहले नियम को जड़ता का नियम कहा जाता है। ठीक है, जड़ता का नियम यह है कि यदि कोई वस्तु विरामावस्था अथवा स्थिर अवस्था में है वह तो, तो वह तब तक उसी विरामावस्था में बनी रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए, और यदि कोई वस्तु गतिशील है तो वह तब तक उसी समान गति से गतिशील रहेगी जब तक कि उस पर एक बाहरी बल लगाकर उसे स्थिर न कर दिया जाए। आगे है, जेट इंजन कार्य किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जेट इंजन जो है यह रैखिक रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती हैं? वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं पृष्ठ तनाव के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट है, बाल किस प्रोटीन का बना होता है? बाल जो है यह केराटिन का बना होता है। केराटिन जो है एक प्रकार का प्रोटीन है। यह बालों के लिए बहुत ही जरूरी प्रोटीन होती है और यह बालों के अंदर और बाहर दोनों तरफ से यह सुरक्षा करता है और इन्हें स्वस्थ रखने का भी कार्य करता है। आगे है, भारतीय अर्थव्यवस्था से है अब आगे का प्रश्न, प्रति कितने वर्ष पश्चात राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य पद निवृत्त होते हैं? भारतीय राज्य व्यवस्था, सॉरी अर्थव्यवस्था बोल दिया। प्रति कितने वर्ष पश्चात राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य पद निवृत्त होते हैं और एक तिहाई नए सदस्य उनके स्थान पर पहुंचे जाते हैं? तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, दो वर्ष पश्चात। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो प्रत्येक दो वर्ष के पश्चात एक तिहाई सदस्य इसमें पद निवृत्त होते हैं और उनके स्थान पर नए सदस्य चुने जाते हैं। आगे है क्वेश्चन नंबर 74, राज्यों की विधानसभा को कितनी समयावधि के अंदर संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार अथवा अस्वीकार करना होता है? तो इसमें आंसर हो जाएगा इसकी कोई निश्चित समयावधि नहीं है। राज्यों की विधानसभा की कोई निश्चित समयावधि नहीं है कि उस, उसे कितने समय के अंदर संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार अथवा अस्वीकार करना पड़ेगा।
नेक्स्ट है, शाहबानो केस में सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को निष्प्रभावी करने के लिए संसद ने हस्तक्षेप कर कानून को बदला था। इस घटना के समय भारत का प्रधानमंत्री कौन था? तो इसमें आंसर हो जाएगा राजीव गांधी। राजीव गांधी उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे। उन्होंने शाहबानो केस में सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को ही निष्प्रभावी करने के लिए संसद में हस्तक्षेप करके कानून को बदला था। आगे है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कितनी बार संशोधित किया गया है? भारत के संविधान की प्रस्तावना को एक बार संशोधित किया गया है, ठीक है। और यह एक बार कौन सा? यह बयालीसवें संविधान संशोधन के अनुसार इसको संशोधित किया गया है, फोर्टी सेकेंड। नेक्स्ट है, न्यायिक पुनरावलोकन से तात्पर्य है, अर्थात जुडिशियल रिव्यू से क्या तात्पर्य है? आंसर हो जाएगा विधायिका तथा कार्यपालिका के कार्यों की संवैधानिक वैधता के लिए न्यायपालिका द्वारा समीक्षा। आगे है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, किसकी संस्तुति के आधार पर राष्ट्रपति भारत की आकस्मिक निधि से धन व्यय कर सकता है? तो इसमें आंसर हो जाएगा किसी की संस्तुति या अनुमति की आवश्यकता नहीं है। आगे है, भारत के संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान अथवा अन्य संकट में सेवा में लगाए जाने का प्रतिषेध किया गया है? तो आंसर हो जाएगा चौदह वर्ष से कम, ठीक है, चौदह वर्ष से कम। आगे है क्वेश्चन नंबर एट्टी, किस संविधान संशोधन द्वारा भूमि सुधार कानूनों को वैधानिक बनाया गया और मुआवजा देकर राज्य के द्वारा अधिग्रहण की व्यवस्था की गई? तो इसमें आंसर हो जाएगा सत्रहवां। सत्रहवां संविधान संशोधन के द्वारा भूमि सुधार कानूनों को वैधानिक बनाया गया और मुआवजा देकर राज्य के द्वारा अधिग्रहण की व्यवस्था की गई। आगे है क्वेश्चन नंबर 81, मौलिक अधिकारों से संबंधित विषय संविधान के किस भाग में है? तो मौलिक अधिकारों से संबंधित विषय जो है यह संविधान के भाग तीन में है, भाग तीन में, और यह है बारह से पैंतीस तक में। आगे है क्वेश्चन नंबर 82, 82 कह रहा है सौर मंडल का एकमात्र उपग्रह जिसका अपना वायुमंडल है तो वह हो जाएगा टाइटन। टाइटन यह सौरमंडल का एकमात्र उपग्रह है जिसका अपना वायुमंडल है। अब क्वेश्चंस भूगोल से स्टार्ट हो गए हैं। यदि पृथ्वी से वायुमंडल हटा दिया जाए तो यह तो क्या प्रभाव पड़ेगा? तो आंसर हो जाएगा इसका दिन और रात दोनों ही अपरिवर्तित रहेगा, यानी कि दिन न तो बड़ा होगा न ही रात बड़ी होगी न ही असमान रहेगा, मतलब दिन और रात पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि दिन और रात जो है यह पृथ्वी के वायुमंडल से कोई साम्य नहीं रखता है, यह पृथ्वी के ये परिभ्रमण से संबंधित है, घूर्णन इत्यादि से संबंधित है। आगे है, जर्मनी एवं पोलैंड के बीच सीमा रेखा क्या कहलाती है? जर्मनी और पोलैंड के बीच स्थित जो सीमा रेखा है वह हिंडनबर्ग रेखा कहलाती है, हिंडनबर्ग रेखा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 85। उत्तरी एवं दक्षिणी कोरिया के मध्य सीमा को किसके द्वारा अंकित किया गया है? उत्तरी और दक्षिणी कोरिया के बीच की जो सीमा रेखा है यह अड़तीसवीं समानांतर रेखा के द्वारा अंकित किया गया है। ठीक है, और यह सैन्यविहीन क्षेत्र है और यह एक विभाजन रेखा के बीच के रूप में इन दोनों के बीच कार्य करता है। नेक्स्ट है, उनचासवीं समानांतर रेखा किन दो देशों का विभाजन करती है? उनचासवीं समानांतर रेखा जो है यूएसए और कनाडा के बीच स्थित है और इन दोनों देशों का यह विभाजन करती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि होकर गुजरती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि कहाँ से होकर के गुजरती है? आंसर हो जाएगा प्रशांत महासागर से। ठीक है, प्रशांत महासागर के बीच से होकर के यह गुजरती है। यह एक काल्पनिक रेखा है जो कि 180 डिग्री देशांतर पर उत्तर से दक्षिण की ओर खींची गई है। नेक्स्ट है, मैंग्रोव जंगलों के विषय में इनमें से कौन सा कथन गलत है? मैंग्रोव जंगल, मैंग्रोव जंगल के विषय में गलत कथन को चुनना है। आंसर इसमें देखते हैं कौन सा है, होगा। सुंदरी पेड़ों की लकड़ी को ईंधन तथा नौके बनाने के, नौका बनाने में काम लाया जाता है, यह सही है। उच्च ज्वार, उच्च ज्वार के दौरान सुंदरी पेड़ों की जड़ों को खारे जल में डूबा होना चाहिए, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। समुद्र तटवर्ती निचले क्षेत्रों में सुंदरी पेड़ उगते हैं, यह सही है। समुद्री पेड़ों की लकड़ी पल्प बनाने के लिए आदर्श लकड़ी है, यह भी सही है। और उपयुक्त में से कोई नहीं, तो आंसर इसमें हो जाएगा बी। ठीक है, उच्च ज्वार के दौरान सुंदरी पेड़ों की जड़ों को खारे जल में डूबा होना चाहिए, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे गलत कथन को ही चुनने को कह रहा है, तो आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी की ओजोन की परत प्राणियों के लिए उपयोगी होती है क्योंकि, क्योंकि आंसर क्या हो जाएगा इसमें, क्योंकि इसमें यह जो है यह उन्हें सूर्य की अत्यधिक, एक मिनट इसको ऊपर कर लेते हैं, यह उन्हें सूर्य की अत्यधिक पराबैंगनी किरणों से बचाती है। ओजोन परत जो है प्राणियों के लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि यह प्राणियों को अत्यधिक पराबैंगनी किरणों से बचाती है, ओ थ्री जो होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। हवाई जहाज प्रायः, हवाई जहाज किस मंडल में उड़ते हैं, वायुमंडल की किस परत में उड़ते हैं, यह है क्वेश्चन। तो आंसर हो जाएगा वायुमंडल जो, सॉरी, हवाई जहाज जो है यह समताप मंडल में उड़ते हैं। हिमताप तब होता है जब, कब होता है? तो हिमपात होता है वायु को ओशांक, जब वायु ओशांक और हिमांक से नीचे आ जाता है तब हिमपात होता है। आगे है, कोहरा बनने की संभावना कब प्रबल होती है? कोहरा बनने की संभावना गर्म धारा पर जब शुष्क ठंडी धारा बहती है तब कोहरा बनने की संभावना प्रबल होती है। नेक्स्ट है, प्रातःकाल काफी मात्रा में ओस बनने का कारण है। ओस क्यों बनती है? आंसर हो जाएगा साफ आसमान हो और शांत हवाएं हो तो ओस बनती है। ठीक है, क्योंकि प्रातःकाल में जो तापमान रहता है काफ़ी कम रहता है, जैसे वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प संघनित होकर ओस की बूंदों के रूप में पेड़ों एवं अन्य पत्तियों पर दिखाई पड़ने लगती है। ओस बनने की सबसे अच्छी दशा जो होती है वह साफ हवाएं और साफ आसमान होता है। आगे है, पक्षाभ मेघ का अर्थ है। पक्षाभ मेघ का क्या अर्थ है? आंसर हो जाएगा उच्च मेघ। ठीक है, अब है मिसलेनियस से क्वेश्चन है, विविध से। खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय रोम में स्थित है, जो कि इटली में है। इसकी स्थापना 1945 में हुई थी, 1945। नेक्स्ट है, वेपन्स ऑफ पीस पुस्तक के लेखक हैं। वेपन्स ऑफ पीस इसके लेखक जो हैं यह राज चेंगप्पा है, राज चेंगप्पा। राष्ट्रीय गान जनगण मन की गायन अवधि है। <coughs> जनगण मन की गायन अवधि है बावन सेकंड के लिए यह गाया जाता है। ठीक है, और संक्षिप्त रूप में प्रथम और अंतिम पंक्तियां गाई जाती है और संक्षिप्त रूप का जो गायन होता है वह लगभग 20 सेकंड का होता है। आगे है, भारत के राज चिन्ह सारनाथ का सिंह स्तंभ को कब अपनाया गया? तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को भारत सरकार ने यह चिन्ह अपनाया था। आगे है क्वेश्चन नंबर 99, तटरक्षक बल की स्थापना कब हुई थी? तटरक्षा बल की स्थापना जो है यह 1978 में हुई थी, कोस्ट गार्ड की, और इसका मुख्यालय जो है यह नई दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में, एनडीएल जिसे बोलते हैं शॉर्ट में। नेक्स्ट है, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई? संगीत नाटक अकादमी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में। कृत्रिम नभमंडल स्थित है। कृत्रिम नभमंडल ओडिशा के भुवनेश्वर में स्थित है। आगे है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान स्थित है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान जो है यह लखनऊ में स्थित है। विद्युत अनुसंधान और विकास संस्थान कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा वडोदरा। वडोदरा कहाँ? गुजरात में। विद्युत अनुसंधान और विकास संस्थान वडोदरा गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाने के लिए जो डेट फिक्स की गई है वह है 12 नवंबर।
आगे है अब गणित से, तो गणित का सॉल्व तो नहीं करना है, आंसर बोल देती हूँ। बयालीस गुने दो सौ उनतीस भागा बिरानवे सौ इकसठ टू द पावर है एक बटा तीन, तो आंसर इसका हो जाएगा बी चार सौ अट्ठावन। ठीक है, आगे चलते हैं। चार रूट छः सौ पच्चीस का क्यूब बराबर क्या होगा, तो इसमें आंसर हो जाएगा ए एक सौ पच्चीस। उसके बाद है एक्स का तैंतीस पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत बराबर ग्यारह हो तो एक्स का मान क्या होगा, इसमें आंसर हो जाएगा सी यानी कि तैंतीस। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है एक सौ आठ। X lim zero A x minus B x बटा एक्स का मान क्या है, तो आंसर इसमें हो जाएगा एक सौ आठ का बी लॉग ई ए बटा बी। नेक्स्ट है, वर्तमान जन्म दर प्रति हजार बत्तीस है जबकि मृत्यु दर प्रति हजार ग्यारह है। जनसंख्या बढ़ोतरी के संदर्भ में निवल वृद्धि दर प्रतिशत में दी गई है, तो आंसर कितना हो जाएगा दो दशमलव एक प्रतिशत, दो दशमलव एक प्रतिशत। नेक्स्ट है, ए और बी मिलकर किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, बी और सी मिलकर इसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं तथा सी और ए मिलकर इसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं, तो ए बी और सी तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में कर सकते हैं, तो आंसर हो जाएगा बी दस दिन में, तीनों मिलकर के दस दिन में करेंगे। यदि ए व बी दो समुच्चय हो कि ए ए यूनियन बी में अठारह, ए में ए आठ एवं बी में पंद्रह सदस्य हो तो ए इंटरसेक्शन बी के सदस्यों की संख्या चुने, तो इसमें आंसर हो जाएगा एक सौ ग्यारह का बी यानी कि पाँच। ठीक है, नेक्स्ट अब इसको देख लीजिए, P by Q to the power n minus one बराबर क्यू बटे P to the power n minus three, तो एन का मान है, तो एक सौ बारह में एन का मान जो है यह डी हो जाएगा यानी कि दो हो जाएगा। नेक्स्ट है त्रिभुज पी क्यू आर में यदि कोण पी बराबर एक सौ बीस डिग्री और पी क्यू बराबर पी आर हो तो कोण क्यू और कोण आर होगा क्रमशः क्रमशः आंसर तीस डिग्री और तीस डिग्री। नेक्स्ट है x square plus one by x square बराबर व्हाट यदि x plus one by x बराबर थ्री, तो इसका आंसर हो जाएगा व्हाट की जगह पर सी यानी कि सेवन। नेक्स्ट है एक सौ पंद्रह, क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह है भारतीय अर्थव्यवस्था से प्रचलित कीमतों पर देश के सकल अर्थव्यवस्था के जीवीए में 2020-21 में कृषि तथा संबद्ध क्षेत्रों की हिस्सेदारी है। कृषि तथा संबद्ध क्षेत्रों की हिस्सेदारी कितनी है? आंसर हो जाएगा डी उन्नीस दशमलव नौ प्रतिशत, उन्नीस दशमलव नौ प्रतिशत। ठीक है, आगे चलते हैं। वर्ष 2019-20 में चना का सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्य, चना के सबसे अधिक मात्रा में उत्पादन करने वाले राज्य हैं कर्नाटक। ठीक है, कर्नाटक में सबसे अधिक मात्रा में चना का उत्पादन होता है। कर्नाटक के बाद दूसरे स्थान पर है महाराष्ट्र और तीसरे पर है महाराष्ट्र दूसरा हो जाएगा और तीसरे पर है उत्तर प्रदेश, यूपी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देश में वर्ष 2019-20 में सर्वाधिक दलहन और तिलहन उत्पादन करने वाले राज्य हैं। तो सबसे ज़्यादा दलहन और तिलहन का उत्पादन किया है राजस्थान ने। ठीक है, राजस्थान ने नंबर वन पर है राजस्थान दलहन के मामले में, और उसके बाद है महाराष्ट्र, फिर थर्ड में है मध्य प्रदेश। और तिलहन के मामले में प्रथम पर है राजस्थान और दूसरे नंबर पर है गुजरात और तीसरे नंबर पर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है 118, वर्ष 2019-20 में देश का सर्वाधिक कुल खाद्यान्न उत्पादक राज्य है। देश का सर्वाधिक कुल खाद्यान्न उत्पादक राज्य है उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब। पंद्रहवें वित्त आयोग के 2021-26 के अंतिम रिपोर्ट के अनुसार केंद्र सरकार ने विभाजनीय करों का कितना हिस्सा राज्यों के बीच बांटने की स्वीकृति प्रदान की है? तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, इकतालीस प्रतिशत की स्वीकृति प्रदान की गई है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी आर्थिक अधिसंरचना में नहीं आता है? कौन सा नहीं आता है आर्थिक अधिसंरचना में? आंसर हो जाएगा सी, शिक्षा एवं स्वास्थ्य। सामाजिक अधिसंरचना में किसे शामिल नहीं किया गया है? सामाजिक अधिसंरचना में तार और दूर संचार को शामिल नहीं किया गया। यह सामाजिक नहीं बल्कि आर्थिक अधिसंरचना के अंतर्गत आते हैं। आगे है, कौन सा इनमें से भारत की राष्ट्रीय आय के सबसे बड़े स्रोत हैं? सबसे बड़े स्रोत जो है इसमें एक सेवा क्षेत्र है जो कि भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे बड़ा योगदान करता है। दूसरी पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसने तैयार की थी? यह थे पीसी महा महालनोबिस। ठीक है, पीसी महालनोबिस। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 124 है, किस सॉरी राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में हुई? राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना जो है यह हुई थी सातवीं पंचवर्षीय योजना में, और सातवीं पंचवर्षीय योजना में यानी कि 1988 में हुई थी राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 125, साधारण बीमा निगम की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में हुई थी? साधारण बीमा निगम की स्थापना चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में हुई थी। ठीक है, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना यानी कि 1972 में, 1972 में हुई थी। और ये चतुर्थ पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो यह अवधि थी उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर ये चौथी पंचवर्षीय योजना की अवधि थी और उन्नीस सौ बहत्तर में साधारण बीमा निगम की स्थापना की गई थी। आगे चलते हैं, भारतीय तकनीकी विकास एवं सूचना कंपनी टेडीसी ने टेडीसी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में हुआ था? आंसर हो जाएगा ए, सातवीं पंचवर्षीय योजना में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, सातवीं पंचवर्षीय योजना। और यह है भारतीय तकनीकी विकास एवं सूचना कंपनी जिसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में, सातवीं पंचवर्षीय योजना में उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। आगे है जोखिम पूंजी एवं टेक्नोलॉजी निगम आरसीटीसी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में किया गया? आरसीटीसी की स्थापना की गई थी पांचवीं पंचवर्षीय योजना में। ठीक है, पांचवीं पंचवर्षीय योजना में, और वर्ष है उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर। आगे है अंध संरचना पट्टेदारी एवं वित्त सेवा लिमिटेड किस पंचवर्षीय योजना अवधि में स्थापित हुई थी? तो यह आंसर हो जाएगा सातवीं पंचवर्षीय योजना में। राजकोषीय घाटा है, राजकोषीय घाटा क्या है? आंसर हो जाएगा ए, बजटीय घाटे का योग और सरकार का बाजार ऋण और दायित्व। अब है बिहार स्पेशल से क्वेश्चन नंबर 130, जून 2021 में जारी नीति आयोग की एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 में स्वच्छ जल और स्वच्छता लक्ष्य में अंक है। स्वच्छ जल और स्वच्छता लक्ष्य में अंक इसमें हो जाएगा इक्यानवे, नाइन्टी वन, और यह नीति आयोग की रिपोर्ट, यह रिपोर्ट नीति आयोग ने तैयार की है। तो बिहार का स्थान इसमें इक्यावनवा है। आगे है नीति आयोग के एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 में शांति, न्याय और मजबूत संस्थाओं में बिहार का अंक है। तो इसमें बिहार का अंक है सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री। ठीक है, बिहार को जो रैंक दिया गया है सेवेंटी थ्री, और इसमें बिहार का स्थान जो है यह बारहवां है। ध्यान दीजिएगा बारहवां, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, इसको ध्यान में रखना होगा। हाल ही में आयोजित टोक्यो पैरालंपिक खेलों में बिहार के किस खिलाड़ी ने भाग लिया? इसमें बिहार के किस खिलाड़ी ने भाग लिया? आंसर हो जाएगा इसमें, इसमें दो दो ऑप्शन हो जाएंगे क्योंकि शरद कुमार और प्रमोद भगत, इन दोनों ने ही पैरालंपिक खेलों में बिहार की तरफ से भाग लिया था, जिसमें से शरद कुमार जो है यह मुजफ्फरपुर के हैं, ठीक है, और प्रमोद भगत जो है यह सिवान के हैं। ठीक है, इस प्रमोद भगत सिवान जिले के हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है one thirty, one thirty three. One thirty three कह रहा है कि टोक्यो ओलंपिक में पदक जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम में बिहार का कौन सा खिलाड़ी था? इसमें बिहार का जो खिलाड़ी था वह था विवेक सागर, विवेक सागर, ठीक है, विवेक सागर ने टोक्यो ओलंपिक में पदक जीता था। और यह हॉकी के तरह हॉकी खेल खेले थे, मिडफील्डर है ये। और यह कहाँ के स्थित है, कहाँ के रहने वाले हैं? यह सीवान जिला के रघुनाथपुर रघुनाथपुर के कन्हौली गांव से संबंधित है। वर्तमान में यह अभी मध्य प्रदेश के इटारसी में रहते हैं। आगे चलेंगे 2019-20 में, सॉरी 2019-20 में बिहार राज्य की कुल प्राप्ति है। 2019-20 में बिहार राज्य की कुल प्राप्ति जो है वह एक सौ तिरपन चार सौ आठ करोड़ रुपए है। ठीक है, एक सौ तिरपन चार सौ आठ करोड़, यानी कि अगर इसमें आ, बात करें तो एक लाख तिरपन हजार चार सौ आठ करोड़ रुपए बिहार को प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है वर्ष 2019-20 में बिहार राज्य बिहार राज्य का अपना राजस्व सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? आंसर हो जाएगा सी, पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत, यानी कि साढ़े पाँच प्रतिशत इसमें बिहार राज्य का अपना राजस्व सकल राज्य घरेलू उत्पाद का साढ़े पाँच प्रतिशत है। बिहार के किस जिले में ककोलत जलप्रपात है? ककोलत जलप्रपात हर बार पूछ लिए जाते हैं, लगभग लगभग बार बार ये रिपीट हुए हो रहे हैं। तो बिहार में यह ककोलत जलप्रपात जो है यह नवादा जिले में स्थित है। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या कितनी है? तो बिहार की जनसंख्या जो है यह एक सॉरी एक सौ चार जीरो निन्यानवे चार सौ बावन, अगर इसको इसमें करें, अगर इसको अंकों में पढ़ा जाए तो दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन हो जाएगा। आंसर ए है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन, लगभग साढ़े दस करोड़। ठीक है, 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में शिशु लिंगानुपात है। शिशु लिंगानुपात जो है बिहार में है 935। ठीक है, यह जनगणना 2011 के अनुसार है। हालांकि सात की कमी आई है 2001 में, यह 2001 में यही लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात जो है यह 942 था। ठीक है, तो सात की कमी आई है। 2011 में जनगणना के अनुसार बिहार के सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात गोपालगंज में पाया गया है। किस शासक ने वैशाली के लिच्छवी राजकुमारी से विवाह किया था? वैशाली के लिच्छवी राजकुमारी से विवाह किया था चंद्रगुप्त प्रथम ने। चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी से विवाह किया था। आगे है, बिहार में आदि मानव के उपस्थित आरंभिक साक्ष्य किस युग के हैं? तो आदि मानव के जो साक्ष्य मिले हैं बिहार में वह पूर्व प्रस्तर युग के हैं। पूर्व प्रस्तर युग, पाषाण युग से भी पहले के हैं बिहार में जो आदि मानव के साक्ष्य मिले हैं वह। नेक्स्ट है 142, अकबर के समय में कहाँ के उज्जैनी राजा दलपत शाही ने विद्रोह किया था? तो दलपत शाही ने विद्रोह किया था, जगदीशपुर के थे यह, और इनका, इनके विद्रोह का दमन करने के लिए शाहबाज खां को भेजा गया था। जगदीशपुर के दलपत शाही विद्रोह को दबाने के लिए अकबर ने शाहबाज खां को भेजा था। आगे है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय बिहार महिला सम्मेलन का चौथा सम्मेलन कहाँ हुआ था? सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय बिहार महिला सम्मेलन का चौथा सम्मेलन जो है यह गया जिले में हुआ था। गया जिले में गया के थियोसोफिकल हॉल में 4 सितंबर 1930 को नंद किशोर लाल की पत्नी की अध्यक्षता में यह संपन्न हुआ था। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 144 है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 5 जुलाई 1930 को कहाँ से गिरफ्तार किया गया? तो राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार किया गया था छपरा से और इन्हें छः महीने की सजा हुई थी और यह 14 दिसंबर 1930 को कारावास की अवधि को पूरा करके जेल से रिहा हुए थे। आगे है, निम्न में से कौन किसान नेता नहीं थे? किसान नेता कौन नहीं थे? आंसर हो जाएगा डी सूर्यनाथ चौबे। नेक्स्ट है, बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का इक्कीसवां अधिवेशन कहाँ संपन्न हुआ था? बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का इक्कीसवां अधिवेशन जो है यह मोतिहारी में संपन्न हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अड़तीसवां अधिवेशन 1922 में कहाँ हुआ था? 1922 में अड़तीसवां अधिवेशन हुआ था, तो यह कहाँ हुआ था? आंसर हो जाएगा गया में। ठीक है, गया में, और इसकी अध्यक्षता की थी सी आर दास यानी कि चितरंजन दास ने, और राजेंद्र प्रसाद स्वागतकारिणी के इसमें सचिव थे। अधिवेशन के लिए गया के दक्षिण में तेनुई गांव को चुना गया था। चंपारण कृषि विधेयक को विधान परिषद में कब प्रस्तुत किया गया? चंपारण कृषि विधेयक को विधानसभा में प्रस्तुत किया गया था 29 नवंबर 1917 को। बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के दूसरे सत्याग्रही कौन होने वाले थे? तो इसमें आंसर हो जाएगा, सॉरी, दूसरे सत्याग्रही बिहार से थे, इसमें अनुग्रह नारायण सिंह, अनुग्रह नारायण सिंह। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना सचिवालय गोलीकांड में शहीद होने वालों में निम्न में से कौन शामिल नहीं थे? तो पटना सचिवालय के गोलीकांड में शामिल नहीं हुए थे सीताराम केसरी, इसमें शामिल नहीं थे, जबकि रामानंद सिंह, राजेंद्र सिंह, उमाकांत प्रसाद सिंह ये सभी शामिल थे, जिसमें से देवीपद चौधरी ऑप्शन में नहीं है, ये यंगेस्ट शहीद थे। ठीक है, मात्र 11 साल उनकी उम्र थी। तो इस तरह से समाप्त होते होता है यह वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए देखते रहिए bpsc aur hum, और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी करते रहिए। धन्यवाद।